Hello friends, welcome to Mera Study Time. पिछले वीडियो में हमने अर्थालंकार के पहले टाइप उपमा अलंकार को सीखा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अर्थालंकार का दूसरा प्रकार है उत्प्रेक्षा अलंकार, जिसे हम इंग्लिश में मेटाफर कहते हैं। यहाँ दो वस्तुओं को हम कंपेयर तो करते हैं, लेकिन उसे इस तरह लिखते हैं मानो उपमेय और उपमान सेम हो, यानी इनडायरेक्ट कंपैरिजन। उत्प्रेक्षा अलंकार में जणू, काय, जेवी, गमे, भासे, वाटे, की, जसे, तसे ये साम्यवाचक शब्द यूज होते हैं। उत्प्रेक्षा अलंकार के सेंटेंस में समान धर्म मेंशन नहीं होता है, जैसे उपमा अलंकार में होता है। ये एक इम्पॉर्टेंट हिंट है उत्प्रेक्षा अलंकार को पहचानने में, क्योंकि उत्प्रेक्षा अलंकार में उपमेय और उपमान को इनडायरेक्टली कंपेयर किया जाता है। जो समान धर्म है वो हमें सेंटेंस के अकॉर्डिंग खुद लिखना पड़ता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। आईचे प्रेम म्हणजे जणू सागरच। इस सेंटेंस में आई के प्रेम को सागर से इनडायरेक्टली कंपेयर किया गया है। उपमेय जिसे हम कंपेयर कर रहे हैं आईचे प्रेम, उपमान जिससे कंपेयर कर रहे हैं सागर। इस सेंटेंस में समान धर्म मेंशन नहीं है, इसीलिए उपमान और उपमेय में एक सिमिलर प्रॉपर्टी आइडेंटिफाई करना होगा। सागर की विशेषता है उसकी विशालता, और यही विशालता हमें माँ के प्रेम में भी दिखाई देती है, इसीलिए समान धर्म है विशालता। साम्यवाचक शब्द है जणू और अलंकार है उत्प्रेक्षा। ये चार पॉइंट्स और अलंकार का प्रकार अपने आंसर में लिखना ज़रूरी है। हा आंबा जणू काय साखर वाटेल तुम्हाला। इस सेंटेंस में आम को शक्कर से कंपेयर किया गया है, इसीलिए उपमेय आंबा, उपमान साखर। यहाँ आम की मिठास को शक्कर की मिठास से कंपेयर किया गया है, इसीलिए समान धर्म है गोडपणा। साम्यवाचक शब्द जणू, अलंकार उत्प्रेक्षा। गरगर फिरे विमान हलवुनी, पंख उडत नभी हे पक्षीच जणू महान। इस सेंटेंस में विमान को पक्षी से कंपेयर किया गया है, इसीलिए उपमेय होगा विमान, उपमान होगा पक्षी। समान धर्म है गरगर फिरने, लेकिन ये सेंटेंस में ऑलरेडी मेंशन्ड है, साम्यवाचक शब्द जणू, इसीलिए अलंकार है उत्प्रेक्षा। तो ये थे अलंकार के दो प्रकार, उपमा और उत्प्रेक्षा। Thank you.